हेलो दोस्तो बेल कंडो में चैनल और आज की वीडियो हम बात करेंगे बास्केट बाल के बारे में इस वीडियो में हम देखेंगे एक्यूमेंट बास्केट बाल की मेजरमेंट कोड की मेजरमेंट क्या होती है बास्केट बाल के बारे में जानेंगे ऑफिशल्स कितने होते है score count कैसे करते हैं violation क्या होते है rule regulation क्या है इस game के और इसके साथ time out कितने होते हैं scoring कैसे करते हैं और कुछ important fact के बारे में हम जानेंगे तो दोस्तो exam के point of view से जो वीडियो अपके लिए बहुत important हो जाती है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं और जानते हैं basketball के बरे सबसे पहले हम basketball के court के बारे में जानेंगे क्या है उसकी measurement आईए एक के करके हम देखते हैं की court की जो शकल होती है इसका अकार होता है वो आईताकार होता है इसकी जो लंबाई होती है ओट की बहुत है ठाई मीटर और जो इसकी कहते हैं end line और जितनी भी इसकी जो measurement होती है वो फाइब संटीमीटर की line से होती है तो यह होती है ढाते है जानी होता है जहेंको हमारा जो प्रे आहां से अगर बास्केट करता है तो उसे थ्री पॉइंट मिलते हैं यह होता है टू पॉइंट एरिया अगर इस से बास्किट करता है मारा प्लेयर तो से तू पॉइंट मिलते हैं और हम अगर इसके अंदर से पॉइंट कर इसके अंदर से अगर बास्किट करता है मारा प्लेयर उसे एक पॉइंट मिलता है और कोई भी प्लेयर इस एरिये के अंदर तीन सेंगन से ज्यादा वह नहीं रह सकत और इसका जो एरिया होता है हम इसे क्याते हैं पर स्टिक्टर्ड एरिया हम इसे क्याते हैं और यह होती एंड लाइन यह होती है साइड लाइन और यह होता है और इस सर्कुल हम क्याते हैं सेंटर सर्कुल और दोस्तों अग्जाम में जे पूछ लिया जाता है कि इसका रेडि इस होता है वह होता है 1.8 M atter of this wid tweak होता है एक होता है 3.6 M ATR और इसके नीचे की तरफ होता है the post map होते हैं जहां पर हमारीज टीम बैठती है इसे हम क्याते हैं टीम एरिया जहां प्वो खड़े हो सकते हैं और जहां पर होता है score का table जो score count करता है उसका जो table वो इस side होता है और इसके अलाबा दोस्तो जो हमारा code होता है इसके चारो तरफ 2m rough area वो शोड़ा जाता है जो देखिए आप के जहां पर आप देख सकते हैं जो मैंने red line दखाई है वो राफ एरिया है दो मीटर का होता है दोस्तों जो फ्री पॉइंट एरिया होता है जो लाइन होती है इसका जो डिस्टंस बोट है 6.75 मीटर और दोस्तों जो बीच में आईताकर हमारे दखाई दे रहा है रिस्टिक्टर एरिया हम जिसे कहते हैं इसकी जो लंबा 35 meter वो आगे होती हैं जो हमारा 3. North Sponge come here at hiring with Highlight Line से उसकी दूरी होती है 0.09 और इसके साथ हम देखते हैं जो हमारे बैंच होते हैं वहρέंज से 5 मिलएंट की दूरी पर वह होते हैं और जहां पर एक होता है 2009 होती है जहां तो हमारा अगर fall होता है तो जो play throw करता है वो end line से कितनी दूरी होती है जहां पर वो point होता है इसकी दूरी होती है 8.325 meter इसकी वो दूरी होती है जहां से लाके जहां तक तो दोस्तों यह इसकी measurement थी अब next हम देखेंगे basket ball की जो ball है उसके बारे में हम कुछ जानेंगे और इस basketball यह होती है वो से material से बनी होती है तो बहो बनी होती है दोस्तों synthetic leather से बहो बनी होती ओख यह worthwhile होती है फॉर टीन साइब में आती है और में में जाता है वे में में वेट बॉल का कम होता है है अब देखने हैं जो women खेलते हैं उनकी बॉल होती है नोहीं से लेकर 73 cm ऑल का साइज होता है देखिए जैप मैंन से थोड़ा कम है और इसका वेट भी अब देखे तो जीड़ा कम होता है यह होता है पांसो दस फाइव वन जीरो से लेकर 569 ग्राम इसका वेट होता है जो basketball का pressure होता है, air का pressure वो होता है 7.5 से लेके 8.5 के बीच इसका pressure होता है और इसे हम measure करते हैं PSI जянद की हम इसे कहते हैं pound per square inch हम इसे measure करते हैं और इसके लाबा ball का जो air का pressure है उसे measure करने के लिए एक दूसरा जो तरीका जूद किया जाता है वो हाता है 6 feet, वो वाला कैसे होता है हम अपनी ball को लेकर 6 foot की उचाई से नीचे फेकते हैं जब वो नीचे दर्सी से टकराती है तो बाफ्स जब जंप करती है और उपर आते समय अगर उसकी उचाई 49 से लेकर 54 inch के बीच अगर है तो उसका हम जो air का pressure वो सही माना जाता है वहाँ हम देखते हैं basket ball का जो board होता है उसके बारे में हम देखते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं जो basket ball का board होता है उसकी लंबाई वो होती है 6 feet जाने की 1.80 meter इसकी जो चड़ाई होती है 3.5 foot और meter हम देखे हैं 1.05 meter और इसके बीच में एक चोटा सा डबा होता है उसकी जो लंबाई होती है वो अगर feet में देखे हैं 1.9 feet और meter में देखे हैं तो 0.59 meter और इसकी हम चड़ाई देखें तो 1.4 feet और इसकी जो चड़ाई अगर meter में देखें तो 0.45 meter इसकी चुडाई होती है और इसके लाबा जो इसके बीच में जो डबा होता है वो नीचे से कितना होता है वो होता है 0.15 मीटर इसकी उचाई नीचे से वो होती है और इसके लाबा बोर्ड होता है वो कौन से मटेरियल का बना होता है तो दोस्तों जो बना होता है वुडन का लकडी क का भी बना हो सकता है polycarbonate का भी बना हो सकता है steel और इसके लावा aluminium का भी जे बना हो सकता है और हम next देखते हैं basket ball की जो ring होती है उसके बारे में आये देखते हैं दोस्तों जो basket ball की ring होती है उसकी दर्ती से जो उचाई होती है बो होती सेंटीमीटर और इसका जो डायमीटर होता है रिंग का जो डायमींटर होता है ठारा इंच और हम देखे लूफ होते 12 ज lobby जने की जो हमाराほ on Sugelt होता है धिले उसको उसमें शेलिए लूफ होते वह होते हैं 12 और नेट की जो लंबाई होती है दोस्तों जे है नेट की लंबाई वो होती है 40 cm तो चलिए next हम basketball के बारे में कुछ important fact देखते हैं सबसे पहले हम देखेंगे basketball का invention किसने की जैनकी उसका जरम दाता कौन है तो दोस्तों invent किया है basketball को वो है James Nesmith और दोस्तों पूछ लिया सकता है कब invent किया था जे किया गया था 1891 को invention इसकी हुई थी basketball की game की जो federation है उसका full form है वो है international basketball federation और short में हम इसे कहते हैं FIBA और जे बनी थी 1932 के 32 में ही बनी थी और इनके जो president है वो है president है आप साइड में इनकी picture देख सकते हैं तो आईए देखते हैं जो इंडिया की federation है basketball की उसे हम कहते है basketball basketball federation of India शौट में हम कहते हैं इसे BFI और ये बनी थी 1950 के स्वरी 1950 में ये बनी थी और दोस्तों अगर आप federation के बारे में हो जाना चाते हैं तो मैं पहले से दो वीडियो बनाके इस चैनल पर अफलोड कर चुका हूं उसमें international सभी federation है और इंडिया की जितनी भी हमारे गेम से उनकी सभी federation आपको मिल जाएंगी और आप उसकी फुल फॉर्म और कब बनी थी ये आपको सारी जानकारी आप उस वीडियो में जाके देख सकते हैं और नेक्स हम देखते हैं तो जो इंडिया की मैं को मैंन को 1936 में शामल किया गया था और वी मैंन को 1976 में शामल किया गया था तो इस यह में किया गया था कहते हैं केजर हम इन्हें कहते हैं तो दोस्तों यह कुछ अपॉर्टन फैक्ट थे अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है कुछ निया सीखने को मिल रहा है तो प्लीस लाइक शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो आए चलिए नेक्स देखते हैं अब हम गताव से आपको में प्रिश होता है उसे हम कहते हैं और दोस्तों जे प्रिज्ट सबसे असा शूटर होता है हमारी टीम में एक टीम में जिए प्ले टीम मेंी में सबसे लमबा प्लेएं होता है तो हम next देखते हैं इसकी scoring कैसे होती है सबसे पहले देखें हम three point दोस्तों जो line है इसे हम कहते हैं third point line हम इसे कहते हैं अगर कोई भी player अगर इस area से basket करता है और इसकी basket हो जाती है तो उसे three point मिलते हैं और इसी तरह अगर जे area के बीच में अगर कोई player आनके basket करता है तो उसे two point मिलते हैं और जे जो area अगर इसके अंदर से अगर कोई basket player करता है तो उसे मिलते हैं एक number ऐसे इसके scoring count की जाती है second के साब से जो rule होता है वो क्या होता है सबसे फिलेंगे तीन second का rule दोस्तों जब हमारा player इस area के अंदर basket करने के जाता है तो उसके पास सिर्फ तीन second होते हैं basket करने के लिए अगर उसके ज्यादा समल आता है तो उसे fall माना जाता है तो यह है तीन second का rule आगे है five second का rule rule five second rule होता है कोई भी player जब basket ball को अपने दोनों हाथ में पकड़ लेता है तो उसके पांस second के अंदर अंदर अपनी ball को जा तो किसी player को throw करना होता है जहां फिर basket करने के लिए try करना होता है अगर उससे ज्यादा अपने पास ball कोई रखता है play तो वो fall हो जाता है नेक्स दिखते हम eight second का rule eight second का rule दोस्तों कहता है मानली जी जहां पर एक team है एक team को eight second के पहले-पहले center को cross करना होता है मानली जी किसी team के पास जहां पर basket है और वो अपने player को throw pass कर रही है एक second से ज्यादा तो वो fall हो जाता है और यसे eight second fall मना जाता है और नेक्स्ट है 24 सेकंड का रूल 24 सेकंड का रूल कहता है कि ये वो टीम है इसने 24 सेकंड के अंदर अंदर एक बास्केट बाल का अटेम्ट करना होता है अगर इसके अगर वो टीम 24 सेकंड के अंदर अंदर बास्केट नहीं करती तो फोल मानने जाता है और बॉल दूसरी टी लगके फिर से अगर ंweenr teatee आ जाती है तो भाशेकंडि अंके पास फिर से एक वार ट्राइ करने के लिए बास्कित के लिए तो जह ड़ीजा का रूल जा केता है बाशेटम का जो बेसिक है बो जंप बहुँ से स्टार्ट होती है और दोस्तों जो टीम होती है उसने बास्केट बाल को बास्केट रिंग में अगर डालती है जितने वो पॉइंट सीमर समय में जो भी टीम ज्यादा पॉइंट लेती है वो जी जाती है इसमें क्या होता है आपने बास्केट बाल में पॉइंट लेने है और दूसरी ब्रोधी टीम को आपने रोगना है तो जो भी टीम स्थेम में में जाता होता है दो रह lovely, जो जो जनील होती है उसमें जो प्लेक टीशर्ट डालता है और शाठ ढालता है टीशर्ट फैंते हैं इसमें और जो आफ श्लीविड़ाज पहनते हैं ऐसमें और जो। होना चाहिए और टी-शर्ट है बहुत शौड के अंदर डग जनकी अपनी निकर के अंदर अच्छी तरह से डग होनी चाहिए अंदर की तरफ होनी चाहिए बार की तरफ नहीं होनी चाहिए इसके लावजे जूनिफरम के पीछे और आगे नंबर लिखे जाते हैं उसकी जो सं पीशे के तरफ जो अक्षर जो नमबाई हो सकती है और उसकी जो मटाई हो सकती है और नेक्स्ट हम देखते हैं टैम डॉरेशन इसमें क्या होता है पास्किटमाल में टोटल जो मैच होता है बौट चारीस मिनिट का होता है इसमें चार क्वाटर होते हैं दस-दस मिनिट का एक क्वाटर होता है इसमें हम देखते हैं पहले दस मिनिट का खेल होता है उसके बाद दो मिनिट की इसमें ब्रेक मिलती है उसके बाद फिर से दस मिनिट का मैच होता है जब दो क्वाटर फिनिश हो जाते हैं उसमें हम कहते हैं हाफ हà F 197 निंत की को ब्रेक देते हैं उसके आज वो फिर से ढो स्मुक्रमाइगו और जो को प्रसक्राण क्या है तो दोस्तों एगर जब हमारे चार-थानएग्र यहां में धेख्थे इचाव घ्रोटल अगर हो जाता है। अब आ ऱले तो टाई भी चर्टाण करने का प्रयास करते हैं time break करने के लिए वह सब कर ने का फार्फ ऑन्ने का इसके बाद 5 मिलिट का extra time ऋने दिया जाता है खेलने के लिए तो तो दोस्तों अगर 5 मिलिट में उन दोनों टीम का अगर time break हो जाता है तो ठीक है किसी काल अगर अगर उननका type तो दोस्तों फिर से दो मिनट का ब्रेक उसके बाद फिर से पांच मिनट उन्हें खेलने के लिए एक्स्टा टाइम दिया जाता है और इसी तरह आगे-आगे पांच मिनट का टाइम बढ़ाते चल जाएंगे जब तक उनकी टाइम ब्रेक पो नहीं होएगी तो हम नेक्स दीखते हैं तो तीन डाइम मिनता है एक बिन ओने की ऊफिक्रिदीशों होते हैं हम प्लेइब काूल में इसके और अफकरम इंप भासका में और प्लेइब श्याला रहा है एक time एकसे ज्बाभर बदल सकते हैं एक प्ले को भी बार वर बदला जा सकता है इसमें गेव में और सभी वी एक साथ बदले जा सकते हैं जनकी जो पंच wa Kayמ इनको सभी को एक साथ बदला जा सकता है और next हम देखते हैं इसमें जो falls होते हैं वह कौन पॉल भी कहते हैं धोस्ते इसमें क्या रहता है कि किसी का सब्टार्व करना किसी का फ़गना लिए इन करना किजी का में होता जएसे को को गलत आफिशल के साथ कुछ गल्थ बोलना प्लेयर के साथ कुछ गल्थ बोलना तो इसे हम कहते हैं टेक्निक फॉल कियाते हैं और नेक्स्ट आता है अन स्पोर्समेन लाइक बहेवियर माल लिजिए कोई नहीं बारवार अपना बहेवर नहीं चेंद कर रहा है तो हम इसे जे फॉल लें देते हैं और next है हम देखते हैं violation इसमें कौन कौनसी होती है दोस्तों इसमें violation होती है Travelling करना इसमें होता है बॉल को पकड़ के साथ पकड़ लेना और उस के साथ चलना जब ट्रेवल करना इससे violation कोड़ा हो रही इस सब्सक्राइब यह और next होता है बैक कोट और इसमें होता है माली जी अगर आप एक वार कोट अपना चोड़के आगे आगे तो फिर से आप पीछे नहीं जा सकते हैं अगर पीछे जा रहे हैं तो इसे हम कहते हैं बैक कोट और जे फॉल हो जाता है तो जे होता है इसमें फॉल और वाइलेशन इसमें होती है और इसके साथ इसमें जो ऑफिशल्स होते हैं, आईए उन्हें देखते हैं, इसमें एक रैफरी होता है, दो अमपायर होते हैं, एक स्कोरर होता है, एक टाइम कीपर होता है, और इसके साथ 24 सेकंड ऑफिशल इसमें होता है, दोस्तो ये थी आज की वीडियो बास्किट बाल क बारे में जो भी मैंने आपको जानकर दी है दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज अपना स्पोर्ट दखाएं चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक एंड अपने दोस्तों का शेयर करें तो मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में किसी कोपी के साथ